नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है बर्ड्स में डिवॉर्मिंग करनी क्यों ज़रूरी है, किस एज के बर्ड्स के डिवॉर्मिंग करनी चाहिए, क्या छोटे बच्चों की डिवॉर्मिंग करनी चाहिए या नहीं। ये बहुत से लोगों के मन में प्रश्न होता है कि डिवॉर्मिंग करने का सही तरीका क्या है और किस एज ग्रुप में करनी चाहिए। देखिए, पहले तो डिवॉर्मिंग शब्द का मतलब, डिवॉर्मिंग का मतलब होता है बर्ड्स के, आपको पता है वॉर्म्स बोलते हैं। बर्ड्स की बॉडी में दो तरह के पैरासाइट्स होते हैं, एक वो पैरासाइट्स जो शरीर के बाहर रहते हैं यानी परजीवी, और एक इंटरनल जो बर्ड्स की इंटेस्टाइन में रहते हैं। नेचर के अंदर आपने अक्सर देखा होगा कि बर्ड्स जो है अपने पेट को क्लीन करने के लिए ऑटोमेटिक कुछ ना कुछ ऐसी उसको समझ होती है, वो कंकड़ पत्थर खा लेता है या कोई घास वगैरह खा लेता है, जिससे कि उसकी पेट के कीड़ों की क्लीनिंग हमेशा होती रहती है। डिवॉर्मिंग करने की ज़रूरत नेचर के अंदर नहीं होती है, लेकिन घर के अंदर जो बर्ड्स आपके अधीन हो गया है, जो आप जो डाइट देते हैं वो एक लिमिटेड एनवायरनमेंट में रहता है, तो ऐसे में बर्ड्स के पेट के अंदर जो है वॉर्म्स बनते रहते हैं। हर तीन चार महीने के अंदर उनके जो इंटेस्टाइनल लोड होता है, यानी इंटेस्टाइनल के अंदर जो वॉर्म्स का जो लोड होता है ऑटोमेटिक वो बढ़ जाता है। और ऐसे में क्या होता है कि उसमें फिर बर्ड्स दुबला पतला होना शुरू हो जाता है। कई बार बर्ड्स बहुत ज़्यादा एक्सेस में खाना खाना शुरू कर देता है, क्योंकि जो खाना होता है वो बर्ड्स नहीं मांगता, जो अंदर जो वॉर्म्स है वो मांगते हैं। बर्ड्स लगातार खाना खाता रहेगा, खाता रहेगा और बर्ड्स दुबला पतला भी होता रहेगा। तो इसलिए यदि हम तीन महीने के गैप पे एक रूटीन ऐसा फिक्स बना ले कि एक बार बर्ड्स की, सभी बर्ड्स की ऑटोमेटिक डिवॉर्मिंग कर दें, पेट के कीड़ों की दवा उसको पीने के पानी में दे दे, ताकि बर्ड्स की पेट की क्लीनिंग जो है अंदर से होती रहे। डिवॉर्मिंग की मेडिकेशंस देखिए, कोशिश करनी चाहिए कि हर बार जो है अलग-अलग चेंज करके देना चाहिए, यानी क्योंकि आपको पता है वॉर्म्स भी रेजिस्टेंट हो जाते हैं। एक ही दवाई यदि आप बार-बार दोगे तो वो हर तीन महीने बाद तो वो नेक्स्ट टाइम वो वॉर्म्स उसका रेजिस्टेंट हो जाएगा, उस पर असर ही नहीं होगा। इससे जब भी कभी चेंज करनी हो, तीन मेडिसिन होती हैं, एल्बोमा सिरप, जेंटल सिरप और आइवरमेक्टिन सिरप। आप कोशिश कीजिए हर बार इसको ऑल्टरनेटिव एक एक करके इसको चेंज कर देना चाहिए। अब बात आती है कि डिवॉर्मिंग क्या डोज क्या देना चाहिए। देखिए, मोस्टली जो है पीने के पानी में लगातार तीन दिन देनी चाहिए, इसका जो शेड्यूल है। एक दिन देने से काम नहीं चलता है, तीन दिन सुबह खाली पेट पानी में दे, पाँच एम एल एक लीटर पानी के हिसाब से, जितनी क्वांटिटी आपके पानी की है उसी हिसाब से आप डोजा बढ़ा सकते हैं। रात के टाइम में आपने डिवॉर्मिंग करने से पहले पक्षी का छः दाना और पानी हटा करके सोना, अगले दिन सुबह उठ करके सबसे पहले पानी देना है, पानी के अंदर अपनी दवाई देनी है। दो से तीन घंटे दवाई का पानी रखा रहने दीजिए, उसके बाद आप प्लेन पानी आप लगा दीजिए। सारा दिन इस पानी को रखने की ज़रूरत नहीं है। जो छोटे बच्चे हैं बर्ड्स के नीचे, कोशिश कीजिए उन बर्ड्स की डिवॉर्मिंग उस टाइम ना करें।
क्योंकि छोटे बच्चों में कई बार क्या होता है, क्योंकि ये डो जो डिवॉर्म्स होती है कई बार नुकसान कर सकता है, इसलिए जिस बर्ड्स के नीचे छोटे अंडे बच्चे हैं उन बर्ड्स की डिवॉर्मिंग ना करें। जब आपका बेबी बर्ड्स तीन महीने का हो जाए उस टाइम में आप अपने उन बच्चों की तीन एज ग्रुप के बड़े बच्चों की ही आप डिवॉर्मिंग स्टार्ट कीजिए। तीन दिन का टाइम होना चाहिए, तीन दिन लगातार कीजिए, क्योंकि उसमें कई बार कोई बर्ड्स पानी पीता है कोई नहीं पीता है, तो हम ये मान के चलते हैं कि उस तीन दिनों में बर्ड्स ने एक बार तो कम से कम पानी पिया होगा, ताकि जिस पर्पज़ से हम मेडिसिन दे रहे हैं उसका इफेक्ट हो सके। डिवॉर्मिंग जो है सभी बर्ड्स की करनी चाहिए और इसको जो है बर्ड्स की हेल्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए, यदि आपके बर्ड्स की रेगुलर डिवॉर्मिंग होती रहेगी, उसमें क्या है, एक तो आपके बर्ड्स की फिजिकल फिटनेस एकदम एक्टिव रहेगी, आपके बर्ड्स के फैदर्स के अंदर कोई भी आपको प्रॉब्लम नज़र नहीं आएगी। नहीं तो आप देखेंगे कि पक्षी के जो पंखों के कलर है, नेचुरल कलर है, वो फेड हो जाते हैं, बर्ड्स दुबला पतला हो जाता है। या मैं ये कहूँगा कि आपका बर्ड जो सूखे में आता है, हम जिसको कहते हैं सूखे की हड्डी की जो बीमारी होती है, इसका एक रीज़न भी कहीं ना कहीं आप अगर बैक में जाएंगे तो उसका रीज़न्स भी यही होता है कि पेट के वॉर्म्स में एक्सेस वॉर्म्स हुए थे, क्योंकि बर्ड्स एक दिन में सूखे में नहीं आता, बहुत लंबे टाइम बाद आप बर्ड्स की कील बोन को महसूस कर सकते हो। लेकिन जिन बर्ड्स की आप देखेंगे कि यदि रेगुलर डिवॉर्मिंग पेट के वॉर्म्स की मेडिसिन देते रहेंगे, उस लॉट के अंदर आपको कभी भी इस तरह की समस्या आपको देखने नहीं मिलेगी। इसलिए डिवॉर्मिंग करना बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है और सभी बर्ड्स की आपको जो कैप्टिविटी में है उनकी ज़रूर करनी चाहिए। दूसरा, डिवॉर्मिंग करने का एक नेचुरल तरीका और भी है। यदि किसी के पास सपोज कीजिए मेडिसिन अवेलेबल नहीं है तो उसको क्या करना चाहिए, एलोवेरा का प्लांट्स आता है। देखिए, एलोवेरा प्लांट्स की लीव्स को कट करके आप रात भर उसकी लीव्स को कट करके पानी में डाल करके रख दीजिए। रात भर आठ दस घंटे वो लीव्स पानी के अंदर रहेंगे तो उसका जो फ्लेवर है एलोवेरा का ऑटोमेटिक आपके पानी के अंदर आ जाएगा और सुबह आप उस पानी को छान करके अपने बर्ड्स को दे दीजिए। ये एक नेचुरल तरीका है, हम इसको नेचुरल डिवॉर्मर भी बोल सकते हैं कि जिन भाइयों के पास मेडिसिन अवेलेबल नहीं है वो एलोवेरा प्लांट्स इजीली हर जगह अवेलेबल होता है, तो बर्ड्स को इस तरीके से भी आप अपने बर्ड्स की पेट की वॉर्म्स की मेडिसिन आप दे सकते हैं और ये भी हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है। तो इसलिए इस, इस तरीके को अपनाएं यदि आपके मेडिसिन अवेलेबल नहीं है। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि बर्ड्स की डिवॉर्मिंग करना क्या क्यों ज़रूरी है, किस एज ग्रुप के बर्ड्स को करना चाहिए और मेडिसिन्स के अलावा क्या ऑल्टरनेटिव तरीका होता है आपके पास डिवॉर्मिंग करने का। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। यदि आपका मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।